कैसे तोड़ दिया केजे अफ चाप्टर टू ने बाहू बली का रेकॉर्ड? क्यू रह गया था केजे अफ चाप्टर टू दोड में पीछे? क्या अल्लू अर्जुन के पुश्पा के साथ होने वाला है ये क्लैश? आ गई है वो मूवी जिसने तोड़ दिया है बाहू बली का रेकॉर्ड जी हाँ दोस्तों आपने बिलकुल सही सुना इस मूवी ने तोड़ दिया है खुद बाहू बली का रेकॉर्ड और अगर हम आपको ये बताई कि ये कोई बॉलिवुड नहीं है तो हैरान मत हो येगा क्योंकि जिस मूवी ने बाहु बली का रेकॉर्ड तोड़ा है वो है सैंडल वोर्ड स्टार या स्टारर के जी अफ चाप्टर टू मगर बिनारी लीस हो इस फिल्म ने कैसे तोड़ा बाहु बली का रेकॉर्ड दोस्तो हम आपको बता दे के इस फिल्म के ओडियो राइट्स खरीदे है टी सीरीज और लहरी म्यूजिक ने 72 क्रोर के तहद इससे पहले अगर कोई मूवी अल्बम करोडों में बिका है तो वो है बाहु बली लेकिन यह स्टारर केजेफ चाप्टर टू ने वो रेकॉर्ड तोड़ दिया है अब यह कीमत एक बिक बज़ेटड बॉलिवर्ड फिल्म के समान है पीच में केजेफ चाप्टर टू के फैंस थोड़े मायूस हो गए थे क्योंकि अलू अर्जुन की नई फर्म पुषपा ने सारी अटेंशन अपनी तरफ भीच ली थी अलू अर्जुन को यहां एक टोटली नई अवतार में देखा जाएगा यूज्वली जिस अलू अर्जुन को हम रुमांटिक हीरो के तोर पर जानते हैं वालू अर्जुन दिखेंगे इस फिल्म में एक नई आवतार में उनका रोल इसमें होगा एक रेड सांडर स्मगलर का इसलिए मोस्ट अविटर फिल्म्स के लिस्ट में से केजिएफ थोड़ा पीछे पड़ गया था सिर्फ अहीं नहीं इस मूवी में दिखेंगी 90's के दो बड़े अभिनेता रविना टंडन और संजय दथ संजय दथ है में विलन केजिएफ के चाप्टर टू में इस फिल्म में शायद हम ये जान पाएंगे कि क्या है तालुक गरुडा के पिता सूर्य वर्धन और रॉक की भाई में और अगर है भी तो क्यू है तो कब हो रही है रिलीज केजिएफ चाप्टर टू दोस्तो केजिएफ चाप्टर टू रिलीज होने वाली थी 16 जुलई 2021 को मगर COVID-19 की सिचुवेशन की वेजर से रिलीज पोस्ट पॉन हो गया है और सब्टेंबर 9 दो हजार एकिस ये रिस्केडियूल डेट बताई जा रही है मगर अब ये डेट भी हो सकता है चेंज इसलिए प्रोडक्शन की तरफ से ओफिशल नोटिस ना मिलने तक हमें करना पड़ेगा इंतिजार तो क्या आप है एकसाइटिड केजिफ चाप्टर टू के लिए हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को कर देजिए लाइक हमारे चानल को कर देजिए सब्सक्राइब आना बलकर मत भूला ताके इसे चेट पर चीज़े आपको सबसे पहले देखने को बले तो इसे के साथ में देशल आप सबसे इज्राज़त लेती हूँ झाल